Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि और एक्सपीरियंस, यहाँ दोस्तों ये हमारे एक अनुभव का जो है स्टूडेंट्स का है जो पास हो चुके हैं, यानी कि सेलेक्टेड स्टूडेंट का है। जी हाँ दोस्तों, जो उन्होंने अपना सारा एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर किया कि वो भी जानना चाहते हैं कि जो बाकी के स्टूडेंट जो इतनी बड़ी मात्रा में फ़ेल हो रहे हैं, जैसे कि आपको पता ही होगा कि 600-700 लोगों में से सिर्फ 6, 7, 8 लोग ऐसे गिनती में जो है लोग पास हो रहे हैं। तो इतनी बड़ी मात्रा में जो लोग फेल हो रहे हैं तो उसका रीज़न क्या है वही हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर। और साथ ही दोस्तों आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स मिलेगा जो सेलेक्टेड स्टूडेंट है उनकी तरफ से। साथ ही दोस्तों आपके अंदर क्या-क्या टैलेंट है और कैसे उसको निकालना है बाहर, ये चीज़ें हम सीखेंगे हमारे सेलेक्टेड हुए स्टूडेंट से, ताकि आपको भी कुछ उनसे सीखने को मिले। और साथ ही हमारे बाकी के दर्शक जो बाकी के हमारे स्टूडेंट्स हैं जो ऑलरेडी ग्रुप सी के जैसे तैयारी कर रहे हैं, उन सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली वीडियो, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले मैं बता दूं दोस्तों कि वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो स्मार्ट नौकरी चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पर आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है। और साथ ही दोस्तों सरकारी नौकरी से संबंधित कोई भी नया फॉर्म आता है या उसका कट ऑफ आता है, कुछ भी अगर आप सरकारी से संबंधित कोई भी जॉब से रिलेटेड कोई भी इशू या कोई भी अपडेट आती है तो उसकी सबसे पहली जानकारी आपको स्मार्ट नौकरी चैनल पे मिल जाती है। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो के अंदर। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि दिल्ली और कपूरथला में जो ट्रेड चल रहा है, जी हाँ दोस्तों, जो ट्रेड टेस्ट चल रहा है उसके बारे में ये अनुभव है, क्योंकि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो कपूरथला से हैं, उन्होंने जो अपना शेयर किया है हमारे साथ, तो हम आज आपको वही बताने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको स्टार्ट करूँगा डॉक्यूमेंट से, जो हमने अपने वीडियोज़ में ऑलरेडी बताया था, तो उनको काफ़ी हेल्पफुल हुआ। उनसे हम, उन्होंने हमसे थैंक्स भी कहा कि सर आपके जो वीडियो है उसे आप स्टेप बाय स्टेप जो बताते हैं डॉक्यूमेंट्स को, उसी हिसाब से मैंने जो है अरेंज किया था और वही मेरा बेनिफिट हुआ कि मुझे कहीं पर भी किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं हुआ। चलिए हम आज एक बार फिर से आपको एक सामने रख देते हैं कि डॉक्यूमेंट्स में आपको क्या लेके जाना है। सबसे पहले तो आपको डॉक्यूमेंट्स तैयार रखना है। सबसे पहला डॉक्यूमेंट्स आपका होता है एडमिट कार्ड। तो आप एडमिट कार्ड को जो है अच्छे से जो है प्रिंट आउट ले लीजिए या फिर उसके दो तीन जेरॉक्स ले लीजिए, ताकि आपका अगर बाई चांस एक प्रिंट से आपका कुछ प्रॉब्लम हो जाए या कभी ख़राब हो जाता है, समटाइम्स पानी का जो है आपको पता है रेनी सीजन चल रहा है आपका, तो कहीं भीग वगैरह जाए आपका पेपर वगैरह तो वेस्ट ना जाए। अगर आपके पास एक दो कॉपी रहेगी तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो सबसे चीज़ ये हो गई। दूसरी चीज़ आपकी ये है कि आपका एजुकेशन का सर्टिफिकेट यानी कि 10वीं 12वीं की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए। जो भी मार्कशीट आपके पास हो उसमें एक चीज़ ज़रूर ध्यान दीजिएगा कि आपका जो डेट ऑफ बर्थ आपके एडमिट कार्ड में जारी हुआ है, यानी जो उसमें प्रिंटेड है, सेम डेट ऑफ बर्थ आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन यानी कि 10वीं हो चाहे 12वीं हो उसमें सेम होना चाहिए, थोड़ा भी इधर उधर नहीं होना चाहिए कि आप ये सोचिए कि सर बाई मिस्टेक हो गया, एक तारीख आगे हो गई, एक तारीख पीछे हो गई, या कोई, कोई मुझे मैसेज करता है सर मेरा जो है डेट जहाँ पे लिखना था वहाँ पे मैंने मंथ लिख दिया और मंथ की जगह पे मैंने डेट लिख दिया, तो इस प्रकार की मिस्टेक्स हो गई हैं। तो दोस्तों ये आपको काफ़ी दिक्कत देने वाली है, क्योंकि इसके लिए जाइए आपको पता है कि एफिडेविट लगता है, तभी जाके जो कांस्टेबल वहाँ पे बैठा है वो आपका स्वीकार करेगी आपका एक्सक्यूजेस कि हाँ ये मिस्टेक आपसे हुआ है। बिना एफिडेविट के आपका कोई भी जो है त्रुटि यानी जो आपकी गलती है उसे नहीं मानी जाती। तो इसलिए आप इस चीज़ को ध्यान दीजिए कि आप अगर गलती हो गई तो आप उसी से संबंधित जो डॉक्यूमेंट्स आपके पास है वही डॉक्यूमेंट्स आप लेकर जाइए। नंबर तीन पे बात करें तो नंबर तीन पे है हमारा जाति प्रमाण पत्र यानी कि कास्ट सर्टिफिकेट। अब कास्ट सर्टिफिकेट में आपको S T, S T, O B C ये तीन प्रकार के ही जो कास्ट हैं, तो इन तीनों में आपको क्या कॉमन चीज़ है वो है आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का। जी हाँ दोस्तों, सेंट्रल गवर्नमेंट का जो फॉर्मेट दिया गया है, आप जाइए इसके ऑफिशियली वेबसाइट पे, इसका जो नोटिफिकेशन था, जो सात सौ अट्ठानवे की जो पोस्ट का जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था, आपको उसी नोटिफिकेशन में आपको जो है पैरा में मिल जाएगा कास्ट सर्टिफिकेट के फॉर्मेट, सेम फॉर्मेट में होना अनिवार्य है। और दोस्तों एक चीज़ और यहाँ पे आपको जो है कंसेशन यानी कि आपको थोड़ी सी छूट दी गई है कि अगर आपके पास करंट में यानी कि समय अभी जैसे आपका ट्रेड टेस्ट है और आपके पास अगर स्टेट गवर्नमेंट का है तो भी आपका चल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपको ट्रेड टेस्ट के लिए बैठने दिया जाएगा, यानी कि आपका ट्रेड टेस्ट में कोई दिक्कत नहीं होने वाली। लेकिन हाँ, आपको मैं एक चीज़ बता दूं कि आपको जो है सेंट्रल का लगेगा, वहाँ पे साफ-साफ लिखा है कि हम यहाँ आपको वैरायटियाँ तो दे रहे हैं, लेकिन आपको बीस से पच्चीस दिन का समय एक्स्ट्रा दिया जाएगा। अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो आपको जो है नेक्स्ट राउंड यानी कि मेडिकल के समय आपको जो है लेके आना ही पड़ेगा। तो इसलिए अगर आपका लगता है कि आपका सेमी जो है सेंट्रल फॉर्मेट में नहीं है और तो आप उसे अप्लाई कर लीजिए अगर आपके पास डेट है, समय है तो। अदरवाइज़ आप जो है अपने ट्रेड टेस्ट की तैयारी में लगे रहिए क्योंकि आपके पास समय मिलेगा। अब ये सब तो हो गए। अब चौथी चीज़ हमारी आ जाती है, वो है सबसे इंपॉर्टेंट, वो भी चीज़ है दोस्तों फ़ोटो के लेके। जी हाँ दोस्तों, चौथा चीज़ हमारा यही इंपॉर्टेंट है कि आपके पास जो दो पासपोर्ट टाइप फ़ोटो होना ज़रूरी है। काफ़ी स्टूडेंट ये हैं कि फ़ोटो ले जाना भूल जाते हैं और फ़ोटो अगर ले जा रहे हैं आप, ये मत सोचिए कि अगर आपका एक साल पुराना फ़ोटो है तो वो भी चल जाएगा। जी नहीं, आपको रिसेंट का ही पासपोर्ट टाइप फ़ोटो लेना होगा दोस्तों। तो अपने पुराने फ़ोटोज़ को मत एक्सक्यूज़ कर दिए थोड़ा, क्योंकि आप देखिए आप एक बड़े लेवल पर जा रहे हैं। आरपीएफ जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का है जॉब और सेंट्रल गवर्नमेंट के जॉब में जा रहे हैं तो इतनी बड़ी जॉब के लिए अप्लाई किए हैं आपने और इतनी जगह आपने सीबीटी क्लियर करके इतनी अच्छी जगह पर आपने पीटी क्लियर किया, उसके बाद आप एक ट्रेड टेस्ट के लिए जा रहे हैं और वहाँ पे अगर आपके पास फोटो के लिए आपको निकाल दिया जाए तो आपको कितनी तकलीफ होगी दोस्तों, ये आप खुद समझ सकते हैं। इसलिए मैं आपसे कहूँगा कि आप जो है रिसेंट का पासपोर्ट टाइप फोटो जो है खिंचवा लीजिए, दो फोटो लेके जाइएगा ज़रूर। तो ये हो गया आपके डॉक्यूमेंटेशन के बारे में। कपूरथला में अगर आपका सेंटर है तो मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ दोस्तों, क्योंकि हमारे जो स्टूडेंट ने हमसे शेयर किया कि सर वहाँ पर रहने के लिए, जी हाँ रहने के लिए आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, वहाँ पर गुरुद्वारा है जहाँ पर आपको आसानी से जो है रहने का जगह मिल जाता है, वहाँ पर पंखा लाइट सब व्यवस्था है। ऐसा मत सोचिए कि नॉर्मल सा हॉल है और आपको वहाँ पे भूसा की तरह भरा जाएगा, जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं। वहाँ पे काफ़ी स्पेस है आपके पास, तो जितना भी स्पेस है आप आराम से जो है रह सकते हैं, खा पी सकते हैं, खाने पीने की कोई दिक्कत नहीं है। यानी रहने का जो आपकी चिंता थी, काफ़ी समय से स्टूडेंट मैसेज कर रहे थे कि सर कपूरथला में कैसे रहेंगे हम, क्या कोई वहाँ पे लॉज है या फिर कोई होटल्स है, कोई सस्ता मिलेगा, कैसे मिलेगा सर, हमें आईडी प्रूफ है, हमारा लोकल है, इस वगैरह वगैरह। तो ये सारी दिक्कत आपकी हट जाती है क्योंकि आपका जो सेंटर है वहाँ के नियर बाई में ही जो है गुरुद्वारा है, तो आप वहाँ जाके रह सकते हैं। तो अपने किसी मित्र से संपर्क कर सकते हैं या फिर कपूरथला में आप उतर कर भी किसी से पूछ सकते हैं लोकल पीपल से, तो वो आपको बता देंगे कि आपको कहाँ पर जो है गुरुद्वारा मिलेगा स्टे करने के लिए यानी रहने के लिए। तो ये दो चीज़ें तो आपकी दूर हो चुकी है। अब आ जाते हैं हम अपने इंपॉर्टेंट चीज़ पे, वो है हमारा ट्रेड टेस्ट। ट्रेड टेस्ट के लिए क्या होता है कि कम से कम 400 लोग आप मान के चलिए। जी हाँ दोस्तों, कोई भी गिन नहीं पाता, जानते ही आपको हर किसी का जो भी स्टूडेंट जाता है तो वो यहाँ पे वीडियो बनाने के हिसाब से नहीं जाता है, वो अपने ट्रेड टेस्ट के हिसाब से जा रहा है, यानी कि उसके अंदर ऑलरेडी जो है नर्वसपन है, एक्साइटमेंट है, दोनों ही चीज़ें रहती हैं। कोई कोई नर्वस रहता है, कोई बहुत एक्साइटेड रहता है कि आज मेरा ट्रेड टेस्ट होगा और आज मैं सेलेक्ट हो जाऊँगा तो मेरी जो है जॉब पक्की हो जाएगी। तो कोई काउंट नहीं कर पाता, बट एक अनुमानित जिसको कहते हैं जिसे कि 400 से 500 लोग जो है एवरी डे आ रहे हैं। अब 400-500 लोग तो आ रहे हैं, लेकिन इतने लोगों का एक साथ तो ट्रेड टेस्ट होगा नहीं। आपको पता है वाटर कैरियर हो, चाहे आपका सफाई वाला हो, चाहे बार्बर हो, गार्डनर हो, कोबलर हो वगैरह, जो भी आपका ट्रेड हो, आपको एक साथ तो इतने लोगों को नहीं बैठाया जा सकता। इसके लिए क्या किया जाता है, आरपीएफ वाले क्या कर रहे हैं, आपको जो है ग्रुप में बांट दे रहे हैं। ये देखिए मैं आपको ग्रुप बना रहा हूँ, इस प्रकार आपको जो है ग्रुप में बांट दिया जाएगा। अब सब ग्रुप में जो है 20, 15, 20, मोस्टली क्या है डिपेंड करता है कि कितने स्टूडेंट्स आए हैं उस दिन। तो तुम कभी 15 में तो कभी 20 में, यही दो बैच जो आपको बनाई जाती है 15-15 या 20-20 की। तो ये बैच में आपको डिवाइड कर दिया गया। तो उसके बाद आपको एक नाम दे दिया जाएगा, बैच नंबर 1 पे वो होगा, बैच नंबर 2 होगा ना बैच नंबर 3 होगा। इस प्रकार जो है आपको batch wise serial wise number दे दिया जाएगा। अब हर बैच में जो है 20 से 15 लड़के जो भी होंगे, अब आप 20 मानते हैं हम लोग ताकि ज़्यादा स्टूडेंट्स अगर आते हैं तो 20-20 का बैच हो जाएगा। अब इसके बाद क्या होगा दोस्तों, आपका पहला राउंड। जी हाँ दोस्तों, राउंड आपका होगा। आपको ये याद रखना बहुत ज़रूरी है कि राउंड नंबर वन, राउंड नंबर 1 में आपसे क्या पूछा जाएगा, वो होगा आपका ओरल। जी हाँ दोस्तों, आपको मौखिक टेस्ट भी देना है यहाँ पे। अभी तक ट्रेड टेस्ट में आपको लगा स्किल टेस्ट होगा, जी नहीं, ऐसा नहीं। आप ये मत सोचिए, आपको फर्स्ट राउंड में क्लियर करना होगा, वो होगा आपका ओरल टेस्ट, जिसमें आपसे पूछे जाएंगे। एक टेबल होगा या बकेट होगा, जो भी आपके लिए सामने रखा जाएगा। मोस्टली तो देखिए वहाँ पे टेबल पे ही रखा जा रहा है सामान, तो इसलिए मैं बता दूँ, जो हमारे स्टूडेंट बताया कि वहाँ पे टेबल ही था सर, टेबल पे रखा गया था। एक तरफ सब्जियाँ था, ऐसे ऐसे खाने में अलग अलग, यहाँ पे सब्जियों के नाम सबसे आपसे पूछा जाएगा। वहाँ पे आप सिर्फ देख सकते हैं सब्जी को, हाथ से छू सकते हैं, लेकिन सूंघ सकते हैं, खा सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं करना है आपको। तो बिल्कुल भी इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आप अपनी होशियारी ज़्यादा मत दिखाइए। काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे हो जाते हैं जो सोचते हैं कि मैं धीरे से तोड़ के खा लूँ तो पता चल जाएगा कि क्या है एक्चुअली, ये गाजर है, मूली है, मतलब अपने अपने टेस्ट का अनुभव होता है। मसालों में भी लोग यही कर रहे हैं, धनिया है तो एक बार सूंघ के देख लेता हूँ। तो इस प्रकार की गलती आप मत कीजिए। मैं आपसे इसलिए रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आपको क्या होगा, इससे इसको नुकसान ये होगा कि आपको सीधा जो है निकाल दिया जा रहा है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे लोगों की संख्या जानते हैं ज़्यादा है, ऑलरेडी वैकेंसी कम है, तो यहाँ पे एग्जामिनर को सिर्फ मौका चाहिए, आपकी छोटी सी गलती और आप जो है इस दौर से बाहर हो जाएंगे। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप कोई भी ऐसा काम मत कीजिए जिससे आपको जो है बाहर का रास्ता देखना पड़े। तो अब आप हो गए सब्जियों के नाम आपको याद होने चाहिए। मैं अपने एक वीडियो में आपको बताने वाला हूँ सभी सब्जियों के नाम के साथ कैसे कैसे आपको जो है रट्टा मारना है ताकि आप जो है वहाँ पे देखते बस जितना आप अच्छा स्किल होगा आपके पास, जितनी स्पीड होगी, जितनी अच्छी एक्यूरेसी होगी। स्पीड का मतलब ये होता है दोस्तों, आप जितने तेज़ी से अगर दस सब्जी के नाम है आपसे पूछा जा रहा है, कांस्टेबल एक एक करके पूछते हैं कि नम, इनका नाम बताओ, इस सब्जी का नाम बताओ, उस सब्जी का नाम बताओ, उस सब्जी का नाम बताओ, और जितनी स्पीड से, जैसे मैं आपको वीडियो में बता रहा हूँ जितनी स्पीड से, उसी स्पीड से आप बताते हैं हाँ ये बैगन है, ये मूली है, ये गाजर है, ये चौराई है, ये पालक है, ये मेथी है, ये धनिया है, वगैरह वगैरह, जैसे भी आप नाम बताते हैं उतना अच्छा आपका चांस जो है बढ़ता है दोस्तों जॉब पाने का। क्योंकि यहाँ पर आपको स्पेशल लोगों को ही चुना जा रहा है, ऐसा नहीं कि सब लोग जो आ रहे हैं चार सौ चार सौ लोगों को उतने बराबर का मौका दिया जाएगा। जी नहीं दोस्तों, मौका भी लोगों को उतना नहीं मिल पा रहा है। काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो बेचारे बहुत ही टैलेंटेड हैं, जो काफ़ी बोलते हैं मेहनत करते हैं, लेकिन उन्हें उतनी मौका नहीं मिल पाता। और कुछ स्टूडेंट्स जो होते हैं लकी जिसे कहते हैं हम, कि उनको जो है आसान सब्जी मिल गई। अब आपको पता है कि सब्जियां रोज़ आप बदली जाएगी, तो कभी-कभी कैसा होता है कि जो हमारे नसीब में होता है कि हमें आसान सब्जी के नाम मिल गए, कुछ सब्जी ऐसे होते हैं जो हमने कभी देखा ही नहीं हो और उन सब्जी के नाम हमसे पूछे जाए तो हम कहाँ से बता पाएंगे। इसलिए आपको जो है प्री प्लानिंग के साथ जो है सभी सब्जियों के नाम पढ़ के जाना है, सभी मसालों के नाम। अब आ जाते हैं मसालों में। मसालों में भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि वहाँ पर खड़ा मसाला, पीसा मसाला दोनों है। काफ़ी स्टूडेंट ने ये भी मैसेज किया, सर खड़ा मसाला कि पीसा मसाला। तो दोस्तों यहाँ पे आपको ये भी दिक्कत है कि आपको खड़ा मसाला पीसा मसाला दोनों दिया हुआ है, यानी कि ये तो आपके डिपेंड करता है आपकी किस्मत पे या आपकी जो है सीरियल वाइज जो ऑफिसर है उनका नंबर होगा कि अगर आपको खड़ा मसाला मिल गया तो आपको खड़ा मसाले के नाम बताने होंगे। अब एक कांस्टेबल आपके साथ होगा जो आपसे पूछेगा ये मसाले का नाम बताइए, इस मसाले का नाम बताइए, इस मसाले का नाम, आपको हाथ से छू सकते हैं, देखना है और नाम बताना है। आपके पास ज़्यादा समय भी नहीं दिया जाएगा आपके पास, तो इसलिए आपके पास क्या होना चाहिए दोस्तों, सभी जो अस्सी प्रकार के मसाले आप हमारे जो है स्मार्ट न्यूज़ चैनल पे जाएंगे तो वहाँ पे एक वीडियो मिलेगा आपको दोस्तों, जो काफ़ी समय वायरल भी है, तो काफ़ी लोगों ने वहाँ से देखा, क्योंकि मैंने उसमें क्या किया, सभी के सभी जितने अस्सी प्रकार के मसाले हैं उन सभी के नाम फ़ोटो के साथ, वो भी एच डी फ़ोटो में दोस्तों, आप देख सकते हैं, उसको देख के अच्छी तरह से उसका नाम जो है रट सकते हैं, याद कर सकते हैं, जो आपको बहुत बेनिफिट होने वाला है। तो इस प्रकार आपके मसालों वाला काम हो गया, सब्जियों वाला काम हो गया, यानी कि आपका फर्स्ट राउंड, जी हाँ दोस्तों, फर्स्ट राउंड कंप्लीट हो गया। अब इस राउंड का कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे कम से कम दोस्तों चालीस से पचास प्रतिशत लोग जो हैं फेल हो जा रहे हैं, यानी कि ऑलरेडी जो है आपकी संख्या जो है चार सौ से आ गई दो सौ पे। अब ये दो सौ जो स्टूडेंट्स हैं, अब इनमें से होगा हमारा ट्रेड टेस्ट। अब ट्रेड टेस्ट में मैं पहले बता दूं, सबसे ज़्यादा पोस्ट आपको पता है कि वाटर कैरियर में है, तो वाटर कैरियर से स्टार्ट करते हैं हम इस बार में। तो वाटर कैरियर में आपको जानते हैं कि सबसे पहले तो आपको आटा सानने के लिए कहा जा रहा है। ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि आपको भी पहले ही आटा ही कहा दिया जाए, रोटी बनाने के लिए कहा जाता है। ये होता है, डिपेंड करता है आपके सीरीज वाइज, जो बैच वाइज डिवाइड किया गया है, कौन सी बैच को क्या दिया जाता है काम। जो एक बैच काम करती है उससे अलग दूसरे बैच को कराते हैं, फिर तीसरे वाले को रिपीट करते हैं, फिर चौथी बैच को वही करते हैं। तो ये सब डिपेंड करता है आप कौन सी सीरीज में आते हैं, कितने बजे सो के उठे हैं, कितने बजे आपका नंबर लगा है, कौन सी बैच में डाल दिया उनके हिसाब से। तो ये आप जो है काल्पनिक चीज़ें हैं और काफ़ी जो है ये दिक्कत करेगी कि आप ये सोच के ही जाएंगे कि मुझे आटा मिलेगा। जी नहीं, आप पूरी की पूरी तैयारी से जाइए। आपको आटा दिया, ओके ठीक है, कोई बात नहीं सर, मैं आटा जो है आपको सौ ग्राम दे दिया। आपको क्या करिए कि आपके पास जो टैलेंट है वो दिखाइए। सौ ग्राम का आटा दिया गया है, एक मिनट का समय मिलेगा आपको। अब उस आटे को जो है सान कर उसको रोटी बनाने योग्य, यहाँ पे सानने का अर्थ मतलब गूंदने का अर्थ यहाँ पे ये है कि आपको सिर्फ पानी मिला के आटे में डाल के देना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि ये तो बहुत ही सिंपल है। आप पाँच सेकंड में पानी डाल दीजिए, फूल के फूल के एकदम हो जाएगा। यहाँ पे जो एग्जामिनर कहता है क्या कि आपने आटा गूंदा है वो क्या रोटी बनाने योग्य है, यानी कि आपको जो साठ सेकंड्स मिलते हैं, यानी कि एक मिनट का जो समय मिल रहा है सौ ग्राम आटे के साथ, उसको इस तरह और इतनी स्पीड से आप जितना आटे को मीजेंगे, यानी जितना आप अच्छे से उसको फेंटेंगे उतना अच्छा आपका जो आटा तैयार होता है रोटी बनाने के लिए। तो एक मिनट के अंदर आपको रोटी बनाने योग्य आटा तैयार करना है, वो भी सौ ग्राम है, तो ज़्यादा समय तो नहीं लगता दोस्तों। काफ़ी हमारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं कि सर चालीस सेकंड या पैंतालीस सेकंड में हमारा बन जा रहा है। तो ये बहुत ही अच्छी है, बहुत ही अच्छी चीज़ ये है कि आपने जो है प्रैक्टिस किया और इसलिए आप जो है सक्सेसफुल हैं। जो हमारे स्टूडेंट्स हमें शेयर किया अपनी बात, उन्होंने हमसे यही कहा सर हमने जो है प्रैक्टिस किया था घर पे तो हमारा सैंतीस सेकेंड, फोर्टी एट सेकेंड, इसी प्रकार जो है ऑलरेडी दस सेकंड पहले ही हमारा हो जाता था, यानी साठ सेकंड से पहले हम पचास सेकंड के अंदर ही जो हमारा ये काम हो जाता था और उससे रोटी बनाया जा सकता था। एग्जामिनर चेक करके हमें पास भी किया। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट हो गई। अब आ जाता है रोटी पे। तो रोटी पे तो मैंने आपको काफ़ी वीडियो बना दिए हैं, आपने समझा भी होगा। यहाँ पर भी एक्सपीरियंस वीडियो मैं आपको इसलिए बताता हूँ क्योंकि हर रोज़ हमारा जो भी होता है हम सब कुछ यहाँ पे आपको दिखाते हैं। रोटी गोल होनी चाहिए, रोटी मोटी नहीं होनी चाहिए, मोटी भी नहीं होनी चाहिए बिल्कुल। ये साइड साइड हिस्सा आप देख रहे हैं रोटी का, ये पूरी तरह से पका होना चाहिए। उसके बाद रोटी फूलनी चाहिए, यानी फूला होना चाहिए रोटी, रोटी पचकी हुई नहीं होनी चाहिए। और रोटी जो है अच्छी तरह से टूटना नहीं चाहिए कहीं पर भी, यानी कि आप ये सोचेंगे हल्का से यहाँ से थोड़ा सा कट हो गया या फिर टूट गया, यहाँ पे ब्रेक हो गया, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। कि आपको अच्छी तरह से जो है चारों तरफ से एक बार देख लीजिएगा कहीं रोटी फूट तो नहीं गई है या फिर वहीं कहीं कट तो नहीं गई है। आप जब फुलाते हैं रोटी कभी कभी फूट जाती है, आप देखे होंगे, तो उस प्रकार का काम आपके साथ नहीं होना चाहिए। तो आपको बहुत सावधानी रखनी है, जब से ज़्यादा ही रोटी फूलने लगती है तो फूटने का चांस है। तो उस पर जितना प्रेशर रखते हैं, हाथ रख के हम रोटी फुलाते हैं, आपको पता ही है, जैसे हाथ रख के उसे फुलाते हैं या फिर कोई दूसरी रोटी का इस्तेमाल करते हैं, कपड़ा इस्तेमाल रख के फुलाते हैं, तो उसको ज़्यादा प्रेस करेंगे तो वो क्या फूटने का डर रहता है। तो ऐसा करिएगा कि आप मीडियम में ही फुलाइए, जब से लगता है कि हाँ थोड़ा फूल गया तो भी चल जाएगा दोस्तों, क्योंकि एग्जामिनर ये देखता है कि आपने रोटी फुला दिया, बस वो ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं कि इसको पूरा का पूरा बलून बना के बताना है कि नहीं देखिए हमारा रोटी एकदम बलून की तरह फूल गया है। तो ये चीज़ हो गई आपकी। अब आ जाते हैं हम हमारे ऑमलेट के ऊपर। ऑमलेट पे काफ़ी डिस्कस होता है क्योंकि आज का स्टूडेंट जो है ऑमलेट, रोटी और आटा गूंदना, ये तीन काम उनसे कराएगा। दोस्तों अगर आपसे भी इसी प्रकार दो से तीन काम करवाए जा रहे हैं तो समझ जाइएगा कि आप जो है सेलेक्ट वाले लिस्ट में जा रहे हैं। जिन जिन का लोगों का सिलेक्शन नहीं होता उन्हें एक के काम के बाद दूसरा काम नहीं दिया जाता है। फर्स्ट राउंड के बाद अगर आपने आटा नहीं सान पाया आप निकल गए, रोटी नहीं टूटी हुई फूट गई आपकी तो निकल गए, ऑमलेट टूट गया तो आप निकल गए। लेकिन अगर आपका पास हो जाता है तो आपको दूसरा काम दिया जाएगा, फिर दूसरे से तीसरा काम दिया जाता है। तो इस प्रकार अगर आपको एक से काम, दूसरा काम, तीसरा काम दिया जाता है तो आप समझ जाइए कि आपका सिलेक्शन का पक्का हो चुका है, यानी कि आप सिलेक्शन की राह पर हैं।
ऑमलेट में क्या हो रहा है, ऑमलेट बनाते समय क्या हो रहा है, ऑमलेट जो है तावा से चिपक जा रहा है। मैंने काफ़ी लोगों को कहा कि लास्ट वीडियो में कि आप आटे को तो जो ऑमलेट आप बनाते हैं, आपने आटा साना हुआ, काफ़ी लोग रोटी बनाए हैं उसी तवे पे, आपको उसी तवे पे जो है रोटी बना, अरे सॉरी ऑमलेट बनाना है, तो आप समझ सकते हैं आटा जो है रोटी का जो है तो वो सूखा हो जाता है, तो वो तावा जो है थोड़ा से उसे गीला कीजिए, यानी उसे क्या कीजिए तेल लीजिए, पहले थोड़ा सा ऑयल लीजिए और उस पहले पेन को यानी बर्तन को जो आपने तावा कहते हैं हम जिसे, उसमें पहले पूरे तेल को लगा के फिर वो कर दीजिए ताकि जो है अंडा उसमें चिपके ना, क्योंकि आपको पता है अंडा सिर्फ जितना गर्म हीट हो जाता है तुरंत ही वो चिपक जाता है, उसके बाद आपको निकालते समय वो टूटना ही है। इसलिए आप पहले पहले तेल से जो है पूरे तावे को कर दीजिए, ढक दीजिए तेल से हल्का सा, उसके बाद आप उसमें ऑमलेट रखिए। ऑमलेट गोल होना चाहिए, नॉर्मली इसको पकाइए, वो भी फूलता है दोस्तों। जब उसमें भी ना बबल्स जैसे हो जाएंगे तो आप समझ जाइए कि अंडा अच्छी तरह से पक गया है। तो ये ऑमलेट वाला जो डिसीजन था वो काफ़ी अच्छा था हमारे स्टूडेंट का, जिसकी वजह से उन्होंने उनका सिलेक्शन भी हुआ, क्योंकि उन्होंने तीनों चीज़ों में अच्छा परफॉर्मेंस दिया। अब आ जाते हैं हमारे सब्जी काटने में। सब्जी काटने वाला भी हो रहा है, तो क्योंकि उन्होंने बताया कि सर जो बाकी के लोग थे उनसे हमने पूछा तो उनसे एक सब्जी कटवाया गया, तो सब्जी काटने में भी कैसा है कि लौकी दिए जाते हैं, लौकी कैसे काटा जाता है। उसके बाद बैगन दिया गया था कि आप बैगन की सब्जी ज़रा काट के दिखाइए कैसे काटते हैं आप। भिंडी दिया गया था, यानी लेडी फिंगर जिसे कहते हैं, कि भिंडी आप काट के बताइए। तो इस प्रकार जो है सब्जी कितना तेज़ी से काट रहे हैं वो देखना है। स्लो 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 मत काटिएगा, आसानी से काटिए फटाफट। आपका हाथ में भी चोट नहीं लगना चाहिए। अगर हाथ में चक्कू लग जाता है, ब्लेड लग जाता है, कुछ भी आपका हल्का सा भी ब्लड आता है तो भी आप बाहर हो जाएंगे दोस्तों। क्योंकि ये चीज़ कैसे है, आपको सफाई के साथ काम करना है, यानी कि ऐसा नहीं कि आप झकाझक झकाझक में कर दें और आपके हाथ में चोट वोट लग गया तो भी एग्जामिनर जो है आपका जो कांस्टेबल है वो आपको बाहर कर देगा, क्योंकि सर ने बहुत तेज़ी से काम किया, अपने सतर्कता यानी अपनी सावधानी अपनी सुरक्षा पे ध्यान नहीं दिया। तो ये चीज़ आपको अपने पास रखनी है कि आप सुरक्षित रहो, यानी चाकू का इस्तेमाल कीजिए, फटाफट कीजिए, लेकिन कटना नहीं चाहिए, यानी वो प्रैक्टिस पे डिपेंड करता है। कांस्टेबल यहाँ पे आपको क्या चेक करेगा कि आपने कितना प्रैक्टिस घर पे किया है तो आज जाके यहाँ पे सामने आप सब्जी काटने समय कर रहे हैं। बैगन हो, लौकी हो, भिंडी हो, पालक हो, चौराई हो, मेथी हो, जो भी आपको दिया जाता है, चाहे सूखी सब्जी हो या पत्ती वाली सब्जी हो, आपको बहुत तेज़ी से काटना है और अच्छे से काटना है। तो सब्जी के बाद हो जाता है दोस्तों हमारा आता है बार बार का टेस्ट ले लेते हैं हम। बार बार में आपको पता है सारे टूल्स आपको अपने घर से लेके जाने हैं, यानी कि कैंची, उस्तरा, ब्लेड, फोम, शेविंग, दाढ़ी बनाने वाली क्रीम, तो ये सारी चीज़ें आपको अपने घर से लेके जानी है, यानी कि अपने साथ कैरी करना है, वहाँ पे आपको कुछ मिलेगा नहीं। तो बार बार के टेस्ट में ये बात ध्यान रखिएगा। और बार बार वालों को मैं आपसे एक एक बात कहूँगा कि जिन जिन लोगों का ये टेस्ट ट्रेड में टेस्ट है ये, वो सलून में जाके दो चार दिन, पाँच दिन, छः दिन, जितना आपके पास समय हो प्रैक्टिस कीजिए। प्रैक्टिस मतलब थोड़ा उनसे सीखाइए कि मैम थोड़ा बेसिक आपका काम कर सकते हैं, तो आप हमें थोड़ा सा चांस दे दीजिए या फिर आप थोड़ा सिखा दीजिए। फ्री में काम कर लीजिए उनके यहाँ कुछ दिन, कोई बात ज़्यादा वो दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि आपके लिए वो बहुत बेनिफिट होने वाला है। ट्रेड टेस्ट में आप जितना अच्छा प्रैक्टिस किए रहेंगे, क्योंकि आपने अपना खुद का शेविंग किया होगा, ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो जन का किया होगा, लेकिन आप किसी शॉप में अगर इस प्रकार का जो है थोड़ा सा कोऑर्डिनेट कर लेते हैं, शॉप वाले की भी मदद हो जाएगी, उसे लगेगा कि चलो ठीक है हमारे लिए दो चार दिन का तो थोड़ा फुर्सत हो जाएगी, और आपके लिए बेनिफिट ये होगा कि आपके पास जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएंगे, आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करने को मिलेगा। अब उस तरह लेके आप किसी का भी तो बाल नहीं काट सकते, इसलिए आपको सलून में जाकर थोड़ा सा कोऑर्डिनेशन लेना होगा, किसी भी शॉप से बात कर सकते हैं आप। इस प्रकार जो है आप अपना स्किल को और डेवलप कर सकते हैं। अब बात करते हैं सफाई वाले पे। सफाई वाले पे क्या है दोस्तों, सफाई वाले में आपको क्या करना है, स्पेशली झाड़ू मारते समय पंखा बंद है कि नहीं, कहीं से हवा आ रही है कि नहीं, झाड़ू जिससे आप इस्तेमाल करें वो ऑलरेडी साफ़ सुथरी है या नहीं, यानी कि आप ऑलरेडी उसमें ही मट्टी लगी हुई है और उसी से झाड़ू मार रहे हैं, ये चीज़ें मत ध्यान दीजिएगा। वॉशरूम यानी कि टॉयलेट हो, उसमें हार्पिक इस्तेमाल होता है, सफ़ेद गोलियाँ यूज़ होती हैं, यूरिया यूज़ होता है, क्या क्या यूज़ होता है पानी को साफ़ करने के लिए, तो ये सब चीज़ें आपका नॉलेज होना चाहिए। वो आपको दिखाएंगे, बॉटल में दिया जाएगा, ऐसा बॉटल रखे रहेंगे और वहाँ पे क्या है लेबल हटा दिया जाएगा। अब सब में क्या करते हैं, किसी किसी में पानी में डाल के फिनॉल डाल देंगे, फिनॉल, किसी में आपको दूध डाल देंगे, किसी में आपको जो है डिटॉल डाल के पानी में छोड़ देंगे। तो आपको पता है डिटॉल पानी में डालने के बाद वो भी सफ़ेद हो जाता है, फिनॉल भी सफ़ेद रहता है, दूध भी सफ़ेद रहता है। अब आपको कहेंगे इसमें तीनों में पहचानिए कौन सा क्या है, यानी कि आपको नाम बताना होगा। अब आप समझ सकते हैं कि आपको कितने कन्फ्यूज़न हो जाएगा। तो आपको ये पता होना चाहिए कि फिनॉल का स्मेल कैसा आता है, स्मेल फीमेल का कैसा होता है। आप पहले ट्राई तो कीजिए, तभी तो आपको पता चलेगा। वहाँ पे आप ये सोचिएगा कि मैं सिर्फ पढ़कर या फिर वीडियो देख के ही सब समझ जाऊँगा तो नहीं होगा ना दोस्तों। आपको क्या करना है, आपको अपने घर पे या फिर लेके आइए बाज़ार से, अगर आपके पास फिनॉल नहीं है तो फिनॉल लेके आइए, देखिए उसे, उसका स्मेल देखिए कैसा है। डिटॉल इस्तेमाल कीजिए, डिटॉल पानी में डालिए, देखिए कैसा है, उसके बाद उसका रंग कैसा होता है, क्या उसका इफ़ेक्ट होता है, हाथ में लगाने के बाद वो ठंडा होता है, कितना अच्छे से वो सफाई करता है, ये सब चीज़ें आपको पता होना चाहिए। सैनिटाइज़र के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, जो हाथ में लगाते हैं हम, छोटी सी बॉटल में आती है, सैनिटाइज़र कहते हैं उसे, तो वो बिना जहाँ पे पानी नहीं इस्तेमाल होता वहाँ पे सैनिटाइज़र से कैसे हाथ साफ़ किया जाता है, तो उसका स्मेल कैसा होता है वो भी आपको रख दिया जाएगा बॉटल। तो ये सफाई वाले ट्रेड में जितने भी सफाई से संबंधित जानकारी है वो आप कलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि आपको वहाँ पे टॉयलेट वगैरह साफ़ बिल्कुल नहीं करना है। आप ये मत सोचिए कि आपसे टॉयलेट साफ़ करवाएंगे कितना अच्छा चमका सकते हैं आप, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। वहाँ पे एक सिंपल सी चीज़ स्टेप है। पहला स्टेप ये है, आपको झाड़ू लगाया जाएगा, कमरे में कमरा दे दिया जाएगा कि आपको यहाँ पे झाड़ू लगाना है, बस एक झाड़ू लगा दीजिए। उसके बाद आपको जो है बेसिक सवाल पूछे जाएंगे सफाई के लेके, वो सब आपको पता होना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस वीडियो के अंदर काफ़ी कुछ आपको मैंने बता दिया, और अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और साथ ही दोस्तों हमारे स्टूडेंट ने जिनका सिलेक्शन हो गया उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं हमारी तरफ से, और आप सभी को भी शुभकामनाएं हैं, चाहे वो ग्रुप सी वाले हों जिनका ऑलरेडी होने वाला है अभी, और जिनका हो चुका है उनके लिए भी। तो दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई अपडेट के साथ। Thank you so much दोस्तों।